Hello my dear friends, welcome back to the RK Pharma Rockstar YouTube channel. Welcome back to the Swaraj batch. So, welcome to the class. Are you excited for today's session? Today we are going to conduct percentage. Which topic? Percentage. ठीक है, आपके Dsssb के लिए भी इम्पोर्टेंट, जितने सारे एग्ज़ाम आएँगे अभी अपकमिंग, सबके लिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। ठीक है, थोड़ा लेवल अप एंड डाउन दोनों भी तरीके का मैंने लेवल यहाँ पे एडजस्ट किया है। ठीक है, दोनों भी easy as well as moderate, hard तो नहीं लिया है, easy as well as moderate ही है। ठीक है, first of all first time आपको क्लास समझ में नहीं आएगी क्योंकि आपका रिलेशन maths में maths से बहुत बहुत ब्रेक हुआ है, पता है ना आपको। जैसे कि आपने डिप्लोमा भी किया है तब भी आपको टू प्लस, या फिर आपने डिग्री भी किया है तो फोर इयर्स तो ये भी कंप्लीट हो गए, या फिर आपने एम फार्म भी किया है तो बहुत सारा टाइम हुआ है जैसे कि आप maths से नहीं खेले हो। ठीक है, सो बेसिकली आपको percentage पढ़ने के लिए थोड़ा पेशेंस रखना होगा। ठीक है, मुझे पता है आप सब बड़े हैं, फिर भी मैं कहूँगी कि थोड़ा पेशेंस रखिएगा। बहुत सारे क्वेश्चंस है, thirty plus questions in this file मैंने लिए हैं। ठीक है, थर्टी प्लस क्वेश्चंस है जिसमें कि देखते हैं हम अभी कितना सॉल्व कर पाते हैं। रेस्ट जितने भी बचेंगे सारे क्वेश्चंस आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएँगे, सारे टोटल फाइल आपको टेलीग्राम चैनल पर दी जाएगी। ठीक है, आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व करके देखना है। जो भी क्वेश्चंस आपको नहीं आता है वो सिंपली आपको ग्रुप में सेंड करना है या फिर क्वेश्चन नंबर डालना है। ठीक है, अगर आप क्वेश्चन नंबर भी मेंशन करते हो कि मुझे क्वेश्चन नंबर फाइव नहीं समझ में आ रहा है, तो आप, आपको क्या करना है, सिंपली क्वेश्चन नंबर फाइव मुझे समझ में नहीं आ रहा है या फिर किसी को बोलना है, तो आपको कोई भी, अगर कोई करता है तो ठीक है, अदरवाइज़ मैं खुद करूँगी। बट देखते हैं उसके पहले कि कितने हम सॉल्व कर पाते हैं। ठीक है, अगर पूरे सॉल्व हो गए हुए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर मैं आपको होमवर्क के लिए अलग सा पीडीएफ दे दूँगी। ठीक है, बट सारे क्वेश्चंस आपको सॉल्व करके देखने हैं। क्यों? क्योंकि आपका जो सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्ज़ाम्स होता है, जैसे कि अभी Dsssb का रहेगा, लेवल थोड़ा अप रहेगा, पहले से बता रही हूँ, लेवल अप रहेगा। जिस टाइप को आपको जिस, जिस टाइप के क्वेश्चंस आपने ZP में देखे हैं या फिर डीएचएस में देखे हैं, उस टाइप के क्वेश्चंस आपको Dsssb में नहीं मिलेंगे या फिर एसएससी में नहीं मिलेंगे। एसएससी का लेवल भी थोड़ा अलग सा रहता है, Dsssb का भी थोड़ा अलग रहेगा, as well as RRB का थोड़ा डाउन रहेगा। इसलिए इजी टू मॉडरेट मैंने क्वेश्चन यहाँ पे रखे हैं, आपको सब स्टेप बाय स्टेप सीखना है, ठीक है। Got it? So welcome all of you. जो भी बंदे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड ऑल ऑफ यू सबको क्या करना है, आपकी मैंने जो बोला है आपको मेरी बात माननी है, आपको क्लास शेयर करनी है, ठीक है। सो पढ़ते हैं percentage, ठीक है। और, अ, जो लोग, अ, डेली मैसेज कर रहे हैं regarding ZP result, so sorry dear, मुझे नहीं पता है कब आएगा। आप वेबसाइट पे जाके जो कॉन्टैक्ट नंबर है या फिर मैंने खुद कॉन्टैक्ट नंबर वहाँ पे पिन किया है टेलीग्राम पे, आप खुद पूछ सकते हो उनसे, ठीक है। जब तक IBPS के पास कोई लिस्ट नहीं आएगी तब तक ZP का रिज़ल्ट रिलीज़ नहीं होगा। सो वेट करना होगा। सो वेट कीजिएगा। जैसे कि आपका DHS का फास्ट फास्ट हुआ है ना, एज it is ZP का भी होगा। एक बार अगर IBPS के पास लिस्ट आ जाए तो उसके बाद आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस बहुत जल्दी होगी। सो, जिनके पास अभी टाइम है, जिनके पास डॉक्यूमेंट्स की कमी है, आप प्लीज़ अगर किसी का रिन्यूअल बाकी है या फिर कुछ और कुछ है तो आप निपटा लीजिए, ठीक है। So let's go toward our PDF. So जिनको मेरा नाम नहीं पता, this is my name, okay, I am Rupali. So welcome all of you to the class. आज पढ़ेंगे percentage. सो percentage का बेसिक मीनिंग क्या होता है, what is per, what is cent. जितना भी नॉइज आता है आपको इग्नोर करते जाना है, ठीक है। What is mean by per and what is mean by cent. So basically cent जो होता है that means होता है हंड्रेड। कितना होता है? हंड्रेड। पर का मीनिंग क्या होता है? तो पर होता है विथ रिस्पेक्ट टू। क्या होता है? With respect to. Got it? With respect to. Cent means कितना होता है? सेंट मीन्स होता है हंड्रेड। पर मीन्स होता है विथ रिस्पेक्ट टू, किसके रिस्पेक्ट में कितना, ठीक है, समझ में आया। उसके बाद हमें कुछ बेसिक फ्रैक्शंस देखनी है। क्या करना है? बेसिक्स फ्रैक्शंस देखना है। किस फ्रैक्शन को हम, किस percentage को हम फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो देखना है, ठीक है। मान लीजिए कि आपको, आपका एक एग्ज़ाम था जिसमें कि मैक्सिमम मार्क्स थे टोटल 500, आउट ऑफ 500 आपको मिला है 350 मार्क्स। कितने मिले हैं? 350 मार्क्स। तो percentage कैलकुलेट कैसे करते थे हम? Percentage सिंपल कैलकुलेट करते थे हम कि आउट ऑफ 500 हमें मिला है 350, सो percentage में कैलकुलेट करने के लिए हम मल्टीप्लाई करते थे बाय हंड्रेड से, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, फाइव वन का फाइव, फाइव सेवन का थर्टी फाइव। बेसिकली आपको कितने percentage मिले हैं? सेवेंटी percentage. कितने percentage? Seventy percentage. Out of कितने? किसके किसके रिस्पेक्ट में कैलकुलेट किया है हमने? हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अगर हमें निकालना है टेन परसेंट की वैल्यू, हमें क्या निकालना है? टेन परसेंट की वैल्यू निकालनी है। तो टेन परसेंट कितना होता है? टेन परसेंट बेसिकली होता है टेन इंटू परसेंट का मीनिंग क्या होता है? वन बाय हंड्रेड। क्या होता है? वन बाय हंड्रेड। जीरो से zero cancel, that means one by ten. कितना आंसर आया है? One by ten. One by ten. Ten percent means कितना हुआ है? वन बाय टेन। कितना हुआ है? वन बाय टेन, ठीक है। ये जो percentage टू फ्रैक्शन जो प्रोसेस है, this process, this phenomenon, ये वाला जो percentage टू फ्रैक्शन वाला फेनोमेनन है, that is known as fraction. This phenomenon is known as percentage to fractions. This phenomenon is known as percentage to fraction, ठीक है। जिन लोगों को लैंग्वेज की प्रॉब्लम होती है, जैसे कि जिनको इंग्लिश में नहीं पढ़ना है, बेसिकली आपको सिर्फ क्या करना है, percentage की फ्रैक्शंस आपको याद करनी है या फिर मेरे साथ सीखनी है, ठीक है। मेरे साथ पढ़ो, आप मेरे साथ पढ़ो, जो भी मैं आपको बता रही हूँ बस आपको रिकॉल करते जाना है, लिखते जाना है। जो भी आपको प्रॉब्लम्स आती है, आपको मराठी में चाहिए या फिर हिंदी में चाहिए, आप मुझे डायरेक्टली बोलिए, मैं आपको कन्वर्ट करके दे, देती हूँ, या फिर आप खुद से कन्वर्ट कीजिएगा, या फिर मैं जब सॉल्व करूँगी आप लिखते जाइएगा, ठीक है। So this phenomenon is known as percentage to fraction. This phenomenon is known as percentage to fraction. Got it? अगर आपको गिवन है फाइव परसेंट, आपको गिवन है फाइव परसेंट, इसको आपको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना होगा, तो सिंपली आप क्या करोगे, five divide by one into hundred. क्या करोगे, five multiply by one divide by hundred. So basically आपको क्या मिलेगा, वन बाय ट्वेंटी। क्या मिलेगा, one by twenty. Got it? So percentage to fraction convert कैसे होता है, किस तरह कन्वर्ट किया जाता है, ये आपको बेसिकली इस क्लास में हम पढ़ेंगे, ठीक है। यही देखना है आपको, क्यों कन्वर्ट करना है ये भी देखना है, कैसे कन्वर्ट होता है ये भी देखना है। क्यों कन्वर्ट करना हम सीख रहे हैं इस क्लास में, क्योंकि जब आपको सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस दिए जाते हैं तो आप उसको एज फास्ट एज सॉल्व नहीं कर सकते हो, ठीक है। क्यों नहीं कर सकते? Because of that कि आपको percentage to fraction convert conversion नहीं पता है, ठीक है। Percentage टू फ्रैक्शन कन्वर्शन कैसे होता है वो आपको नहीं पता है, that's why आप सॉल्व नहीं कर पाते हो एज फास्ट एज। IBPS में होता है कि आपको टाइम कम होता है, आपको टाइम गिवन बहुत कम होता है, सिक्सटी मिनिमम सिक्सटी मिनट्स आपको दिए जाते हैं जिसमें जिसमें कि आपको हंड्रेड क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने होते हैं, ठीक है। सो आपको टाइम मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है, इसलिए हमें सिंप्लीफिकेशन पढ़ना है, सॉरी percentage पढ़ना है, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि अगर ट्वेंटी परसेंट आपको गिवन है तो इसका फ्रैक्शन क्या होगा? सो ट्वेंटी परसेंट का फ्रैक्शन कैसे होगा? ट्वेंटी डिवाइड बाय कितना? हंड्रेड, कितना आएगा? One by five. Twenty one का ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव का हंड्रेड। सो ट्वेंटी का परसेंट फ्रैक्शन कितना आता है? One by five. Twenty percent का फ्रैक्शन कितना आता है? One by five. Got it? ये तो रहा सिंपल सा, बट आपको थोड़ा मॉडरेट भी बता देती हूँ। जैसे कि आपको गिवन है sixteen two by three, sixteen two by three percentage अगर आपको गिवन है, या फिर इसको लिखा जाता है sixteen point six six percentage. क्या लिखा जाता है? Sixteen point six six percentage. या तो ये गिवन होगा, या तो sixteen two by three given होगा, या फिर सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स गिवन होगा, ठीक है। सो इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, इसका फ्रैक्शन कन्वर्शन कैसे करेंगे? सिंपली आपको क्या करना है, सिक्सटीन इंटू थ्री का मल्टीप्लिकेशन करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, प्लस टू ऐड करना है। सिक्सटीन इंटू थ्री कितना होता है? सिक्सटीन थ्री का forty eight, forty eight, forty eight plus two कितना होता है? Fifty. So fifty divide by three कितना आता है? फिफ्टी डिवाइड बाय थ्री। यहाँ पे क्या गिवन है? फिर से यहाँ गिवन है percentage. क्या गिवन है? Percentage. सो आपको percentage मीन्स कि क्या होता है? हंड्रेड। Percentage गिवन है, सो percentage का मीनिंग क्या होता है? हंड्रेड। वन बाय हंड्रेड आप वन बाय हंड्रेड से आपको क्या करना है? मल्टीप्लाई करना है। फिफ्टी वन का फिफ्टी, फिफ्टी टू का हंड्रेड। सो कितना आंसर आया है? वन बाय सिक्स। कितना मिला है आपको? वन बाय सिक्स। फिर से बता देती हूँ, सिक्सटीन टू बाय थ्री आपको गिवन है, ठीक है, या फिर सिक्सटीन पॉइंट सिक्स की percentage आपको गिवन है, ठीक है। सिंपली क्रॉस मल्टीप्लाई किया, sixteen into three plus two, Sixteen into three plus two कितना होता है? Fifty. Fifty divide by three into percentage का मीनिंग होता है वन बाय हंड्रेड। कैलकुलेट करना है, सॉल्व करना है, कितना मिलता है? One by six. सो आपको अगर गिवन है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स तब भी आपको फ्रैक्शन लेना है वन बाय सिक्स। अगर आपको गिवन है sixteen two by three percentage फिर भी आपको लेना है वन बाय सिक्स। कब लेना है? या तो फिर percentage की, percentage के क्वेश्चंस में आपको दिखने के लिए मिल सकता है, या फिर कब मिलेगा? सिंप्लीफिकेशन में। ठीक है, next as well, next given है आपको fourteen two by seven percentage या फिर fourteen two by eight percentage. Fourteen, so which fraction is given, which percentage is given? Fourteen two by seven percent और फोर्टीन टू बाय एट percentage. ठीक है, so fourteen two by seven percent को आपको कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक है, कैसे कैलकुलेट करना है। सो सेवन इंटू फोर्टीन कितना होता है? नाइन्टी एट। कितना होता है? नाइन्टी एट। प्लस टू कितना होता है? Ninety eight plus two hundred. कितना होता है? हंड्रेड। डिवाइड बाय कितना करना है? सेवन। मल्टीप्लाई बाय परसेंट का मीनिंग क्या होता है? अभी बताया था वन बाय हंड्रेड। क्या लेना है? One by hundred. सो क्या होगा? हंड्रेड से hundred cancel, you will get one by seven. ठीक है, सो समझ में आया? फोर्टीन टू बाय सेवन दिखे या फिर फोर्टीन पॉइंट टू पॉइंट एट दिखे, सो आपको फ्रैक्शन क्या लेना है? One by seven. कैसे सॉल्व किया पता चल गया? अगर आपको बोला कि वन बाय टेन percentage कितना होता है, वन बाय टेन फ्रैक्शन का percentage कितना होता है, तो सिंपली आपको क्या करना होगा? मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना होगा। So you will get ten percentage. कितना होगा? Ten percentage. अगर आपको बोला कि वन बाय ट्वेंटी का कितना परसेंट्स होता है, तो one by twenty multiply by क्या करना होगा आपको? सिंपली हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना होगा, you will get five percent. Got it? अगर आपको बोला कि वन बाय सिक्स का आपको percentage कैलकुलेट करना है, तो क्या करना होगा? सिंपली आपको मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना होगा। सो आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा fifty by three. Fifty by three को हम कैसे लिखेंगे? तो हमने अभी अभी देखा था सिक्सटीन टू बाई थ्री का फ्रैक्शंस होता है फिफ्टी बाई थ्री या फिर वन बाई सिक्स, अभी देखा था। या फिर कितना होता है? Sixteen point six six percentage. कितना होता है? Sixteen point six six percentage. Got it? ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट फ्रैक्शंस है। Got it? अगर आपको बोला कि ट्वेंटी फाइव परसेंट का फ्रैक्शंस कितना होता है, तो क्या करना होगा? सिंपली आपको ट्वेंटी फाइव डिवाइड बाय कितना?
hundred, you will get one by four. कितना मिलेगा? One by four. Got it. उसके बाद अगर आपको बोला गया कि वन बाय थ्री का percentage आपको कैलकुलेट करना है, तो क्या करना होगा? सिंपली आपको मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना होगा। Then आपको कितने मिले, कितना मिलेगा? Thirty three point three three. खुद से कैलकुलेट करके देखना भी है, ठीक है। Thirty, thirty three point three three percentage या फिर, या फिर क्या मिलेगा? थर्टी थ्री, कैसे लिख सकते हो आप? Thirty three one by three. कैसे लिख सकते हो? Thirty three one by three. Got it. अगर आपको बोला कि वन बाय फोर मीन्स कितना percentage होता है, वन बाय फोर मीन्स कितना percentage होता है, तो सिंपली आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना है। So you will get twenty five percentage. कितना मिलेगा आपको? Twenty five percentage. अगर आपको बोला कि वन बाय फाइव का percentage कितना होता है, तो सिंपली आपको मल्टीप्लाई करना होगा हंड्रेड से, then you will get कितना percentage? Twenty percentage. Got it? सबको समझ में आया किस तरह कैलकुलेट करते हैं percentage, आपको पता चल गया? Got it? सो जितने भी बेसिक्स टर्म्स है, जितने भी बेसिक्स फ्रैक्शंस है, अभी सारे पढ़ेंगे, ठीक है। One pers-, one is equal to, अगर आपको दिया गया है कि वन, वन मीन्स कितना होता है, तो वन कितना होता है? वन होता है hundred percent. This is the fraction, आपको फ्रैक्शन गिवन है, percentage में आपको कन्वर्ट करना है, ठीक है। सो वन बाई टू कितना होता है? वन बाई, क्या करना होगा सिंपली आपको, one by two multiply by hundred, you will get fifty percentage. कितना? You will get fifty percentage. So basically आपको कितना मिला आंसर? फिफ्टी। उसके बाद third one, one by three given है। सो वन बाई थ्री आपको फ्रैक्शंस गिवन है, उसको अगर कन्वर्ट करना है percentage से, सो सिंपली आपको क्या करना होगा, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना होगा। वन बाई थ्री, सो कितना मिलेगा? Thirty three point three three percentage, या फिर क्या मिलेगा आपको, क्या मिलेगा? Thirty three point three three percentage, या फिर आपको मिलेगा thirty three one by three. Got it? कितना percentage मिलेगा पता चल गया। नेक्स्ट आता है हमारा वन बाई फोर। कितना आता है? वन बाई फोर। सिंपली क्या करना होगा आपको, one by four multiply by hundred is equal to कितना होता है, फोर वन का फोर, फोर टू का एट, बचा कितना टू, फोर फाइव का ट्वेंटी। कितना percentage मिला आपको? Twenty five percentage. कितना मिला? Twenty five percentage. उसके बाद नेक्स्ट टर्म आता है one by five. One by five को फिर से हमें कन्वर्ट करना है फ्रैक्शंस में। क्या करेंगे? मल्टीप्लाई बाय सिंपली हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, then you will get ट्वेंटी परसेंट कितना मिलेगा? Twenty percentage. One by six तो अभी याद हुआ होगा शायद से, बहुत बार बताया है। सो सिंपली मैं यहाँ राइट डाउन करती हूँ उसका फ्रैक्शंस कितना आता है। तो फ्रैक्शन आता है वन बाय सिक्स का, that is sixteen two by three, और क्या आता है sixteen point six six percentage. Got it? Sixteen two by three या फिर sixteen point six six percentage. उसके बाद नेक्स्ट आता है वन बाय सेवन मीन्स कितना होता है। वन बाय सेवन भी पता चला है आपको, ठीक है। वन बाय सेवन कितना होता है? Fourteen point two eight percentage, और कितना होता है fourteen two by seven percentage. क्या होता है? Fourteen point two eight percentage या फिर fourteen two by seven percent. किस तरह कैलकुलेट करना है आपको पता चला ना। फोर्टीन और सेवन का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, उसमें प्लस टू करना है, ठीक है। Next one, one by eight कितना होता है? वन बाय एट कितना होता है? सो वन बाय एट होता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव percentage या फिर twelve one by two percentage. Twelve point five percentage या फिर twelve by twelve one by two percentage. Fraction किस तरह कन्वर्ट करना है पता चला ना, उस तरह आपको सारे percentage खुद से कैलकुलेट करके देखना है। The next one, one by nine. Next one is one by nine. One by nine होता है one point eleven point eleven percent या फिर eleven one by nine percentage. Eleven point eleven percent या फिर eleven point one by eleven one by nine percentage. Got it? One by ten कितना होता है? वन बाई टेन होता है टेन percentage. कितना होता है? Ten percent. उसके बाद वन बाई इलेवन कितना होता है? तो वन बाई इलेवन होता है nine point zero nine percentage या फिर, या फिर क्या होता है nine one by eleven percentage. Nine point zero nine percent या फिर nine one by eleven percentage. Got it? उसके बाद आता है वन बाई ट्वेल्व percentage. तो वन बाई ट्वेल्व परसेंट होता है eight point three three percentage या फिर eight one by three percentage. ठीक है। The next one, one by thirteen कितना होता है? तो वन बाई थर्टीन होता है seven point six nine percentage और sorry seven point six nine percentage, no और। Then उसके बाद आता है one point fourteen, sorry one by fourteen. One by fourteen कितना होता है? तो ये होता है सेवन पॉइंट फोर्टीन percentage. कितना होता है? Seven point fourteen percentage. The next one, one by fifteen कितना होता है?
So one by fifteen होता है six point six six percentage. कितना होता है? Six point six six percentage. उसके बाद आता है द नेक्स्ट वन, नेक्स्ट आता है one by sixteen. So one by sixteen होता है two six point two five percentage. कितना होता है? Six point two five percentage. उसके बाद आता है द नेक्स्ट वन, वन पॉइंट सेवनटीन कितना होता है? सो वन पॉइंट सेवनटीन होता है five point eight eight percentage. कितना होता है? Five point eight eight percentage. One by eighteen कितना होता है? तो वन बाय एटीन होता है five point five five percentage. कितना होता है? Five point five five percentage. उसके बाद one by nineteen, the next one one by nineteen. One by nineteen कितना होता है? तो वन बाय नाइनटीन होता है five point two six percentage. कितना होता है? Five point two six percentage. One by twenty कितना होता है? तो वन बाय ट्वेंटी तो सिंपल है, फोर परसेंट होता है। वन बाय ट्वेंटी फाइव कितना होता है? तो वन बाय ट्वेंटी फाइव होता है five percentage. Sorry, one by twenty, one by twenty five percentage and one by twenty five कितना होगा? Four percentage. Got it? सबको समझ में आया? इसके बाद अगर कुछ है क्या? नहीं है। फिर भी आपको कुछ टर्म्स बता देती हूँ। वन बाय कुछ fraction, not a terms. One by twenty four कितना होता है? फोर पॉइंट वन सिक्स सिक्स. कितना होता है? Four point one six six percentage. ठीक है। वन बाय थर्टी कितना होता है? वन बाय थर्टी कितना होता है? तो ये होता है three point three three percentage. कितना होता है? One, sorry, three point three three percentage. One by forty कितना होता है? सो वन बाय फोर्टी होता है that is two point five percentage. कितना होता है? Two point five percentage. Got it? और कुछ खास बात, सेवेंटी फाइव परसेंट कितना होता है? सो सेवेंटी फाइव परसेंट होता है इन फ्रैक्शन कितना? थ्री बाय फोर। किस तरह आया थ्री बाय फोर? आपको भी तो पता, पता होना चाहिए ना थ्री बाय फोर कैसे आया। तो सिंपल, सिंपल है, seventy five one by hundred, इसको सॉल्व करना है आपको, you will get three by four. Got it? एक एग्जाम्पल बता देती हूँ, एक एग्जाम्पल बताती हूँ आपको, एक एग्जाम्पल बताती हूँ। जैसे कि आपने देखा 14.28 का फ्रैक्शंस होता है वन बाय सेवन, देखा था हमने। 14.28 का percentage कितना होता है? One by seven. 14.28 का percentage फ्रैक्शन कितना होता है? One by seven. Got it? रुको, थोड़ा नॉइज आ रहा है।
सो, क्या बताने वाली थी? हाँ fourteen point two eight fourteen point two eight का फ्रैक्शंस कितना होता है? वन बाय सेवन कितना होता है? वन बाय सेवन अगर इसको हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं मीन्स फोर्टीन का फोर्टीन इंटू टू कितना होता है? Twenty eight and twenty eight into two कितना होता है? फिफ्टी सिक्स अगर हमको, हमें एग्ज़ाम में मिला कि twenty eight point five six कितना होता है तो ये अगर हमने सेवन का डबल किया है, सेवन का अगर हमने डबल किया है तो यहाँ पे भी हमें क्या करना होगा? सिंपली टू बाय सेवन कर देना है। ठीक है? आपको देखना है मल्टीप्लिकेशंस एज वेल एज आपके टेबल्स अच्छे होने चाहिए। अगर आपको सारे टेबल्स अच्छे से आते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस आपको ऐसा देखना है डबल करके या फिर मल्टी मल्टीप्लाई करके, ठीक है? एक और एग्जांपल बता देती हूँ, जैसे कि आपको आपको गिवन है fifty percent. Fifty percent means कितना होता है? वन बाई टू। कितना होता है? वन बाई टू होता है, पता है? अगर आपको दिया है वन फिफ्टी का, टू फिफ्टी का, दिन एक सेकेंड, टू फिफ्टी percentage, उसके बाद दिया है थ्री फिफ्टी percentage, ठीक है? सिंपली आपको क्या करना है, जैसे कि फिफ्टी इंटू अगर हम थ्री करेंगे, फिफ्टी इंटू थ्री करेंगे तो हमें कितना मिलता है? वन फिफ्टी। सो फ्रैक्शन क्या होगी? थ्री बाई टू। कितनी होगी? थ्री बाई टू। जितने टाइम हम मल्टीप्लाई करते जाते हैं बस न्यूमरेटर में न्यूमरेटर में उतना डिजिट हमें लिखना होता है, ठीक है। अगर हम टू को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, सॉरी फिफ्टी को अगर हम फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, मीन्स फिफ्टी इंटू फाइव अगर करते हैं तो हमें क्या मिलता है? Two fifty. सो कितनी बार मल्टीप्लाई किया है हमने? फाइव टाइम मल्टीप्लाई किया है, तो क्या लिखना है हमें? फाइव बाई टू। क्या लिखना है? फाइव बाई टू। उसके बाद अगर हम अगर हम फिफ्टी को सेवन टाइम मल्टीप्लाई करते हैं, कितने टाइम? सेवन टाइम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें कितनी वैल्यू मिलती है? थ्री फिफ्टी। कितना वैल्यू मिलता है? Three fifty. सो सिंपली हमें क्या करना है? सेवन बाई टू लिखना है। अगर हमें कई सिंप्लीफिकेशन में गिवन है या फिर क्वेश्चंस में गिवन है कि थ्री फिफ्टी percentage है, अगर आपको थ्री फिफ्टी percentage कैलकुलेट करना नहीं आ रहा है तो आपको सिंपली ये मेथड से आपको आ जाएगा, ठीक है। इसलिए मैंने आपको फ्रैक्शन को percentage में कैसे कन्वर्ट करते हैं या फिर percentage को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, दोनों ही तरीके मैंने आपको बेसिकली पढ़ा दिए हैं। गॉट it? सबको अच्छे तरीके से समझा? I think सबको समझ में आया है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कि पढ़ना कैसे है, अभी क्वेश्चंस किस तरह सॉल्व करने हैं देखते हैं। सो, ये रहा हमारा फ्रैक्शन टू percentage कन्वर्सेशन हमने देखा है अभी, ठीक है। अभी हमें एक्सरसाइज सॉल्व करनी है। एक्सरसाइज में बहुत सारे क्वेश्चंस है, थर्टी प्लस क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चंस हम सॉल्व कर पाते हैं उतने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। सो फर्स्ट गिवन है, जिनको प्रॉब्लम है कि आपको इंग्लिश में नहीं चाहिए है, फिर भी मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आपको समझ में, सिंपली समझना है आपको। सिंपली आपको क्या करना है, समझना है, राइट डाउन करना है। सारे क्वेश्चंस को आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा और कॉपी टेक्स्ट करके इसको आप मराठी या फिर हिंदी में कन्वर्ट कीजिएगा, ठीक है। द फर्स्ट क्वेश्चन गिवन है आपको, if the difference between 75% of the number, if the difference between 75% of the number and four fifth, four fifth of that number is 40, what is the number? क्या क्वेश्चन गिवन है? Difference between 75% of the number and four fifth of that number is 40, what is the number? The first question. तो आप क्या, आपको क्या करना है, आपको नंबर नहीं पता तो आपको नंबर कौन सा लेना है, एक्स। कौन सा लेना है, एक्स नंबर लेना है, ठीक है। या फिर वैसे भी सॉल्व हो जाएगा, विदाउट एक्स ही सॉल्व करेंगे। देखिए डिफरेंस बिटवीन गिवन है, एक तो percentage में है, दूसरा फ्रैक्शंस में है। एक percentage में एक फ्रैक्शन में सॉल्व कर पाएंगे हम, डिफिकल्ट होगा। सो क्या करना है, या तो फिर आप percentage में कन्वर्ट कर, कन्वर्ट कर लो, या तो फिर आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लो। क्यों? क्योंकि सॉल्व करना है हमें, ठीक है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना है आपको। तो फ्रैक्शन से सॉल्व नहीं करेंगे, इस तरह सॉल्व करेंगे, percentage में सॉल्व करेंगे, ठीक है। 75% आपको पता है कितना होता है, 75% तो आपको पता है कितना होता है, बट आपको four point four by five भी तो पता है कितना होता है। अगर नहीं पता तो क्या करना है, सिंपली आपको मल्टीप्लाई बाय 100 करना है। percentage अगर निकालना है तो क्या करना है, मल्टीप्लाई बाय 100 करना है। द फर्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, इस फ्रैक्शन को percentage में कन्वर्ट करना है, फ्रैक्शन को percentage में कन्वर्ट करना है। तो फोर बाय फाइव गिवन है, इसको हमें percentage में कन्वर्ट करना है, इसलिए मल्टीप्लाई बाय 100 किया, ठीक है। सो कितना आता है, फाइव वन का फाइव, फाइव टू का ten, that is twenty, twenty into four कितना होता है, एटी। कितना होता है, एटी percentage. कितना आया, फोर बाय फिफ्थ की वैल्यू कितनी आई है, एटी percentage. कितनी परसेंट आई, एटी परसेंट। Got it. अभी इजी होगा। If the difference between 75% of the number, 75% of the number and the second one कितना आया है, 80%। सेकेंड कितना आया है, 80%।
of that number is 40. अब सिंपल हुआ, क्या करना है सिंपल, 80 माइनस 75 कितना आया है? 5%। कितना आया है? 5%। 5% की वैल्यू कितनी गिवन है? 40। कितनी गिवन है? 40। सो 1% की वैल्यू कितनी हुई? 8। कितनी हुई? 8। हमें कितने की निकालना है? 100% की। सो 100% की वैल्यू कितनी होगी? 800। कितनी होगी? 800। समझ में आया? समझ में आया सबको? सिंपली, सिंपल है। सिंपली हमने क्या किया है, फ्रैक्शन को percentage में कन्वर्ट किया है। सिंपल है, फ्रैक्शन को percentage में कन्वर्ट किया है, percentage से percentage को माइनस किया है। कितना आया? 80 माइनस 75, that is 80 minus 75 कितना बचा? 5%। 5% की वैल्यू गिवन है, दैट इज 4। 1 की वैल्यू आपको कैसे पता चले कि 1 की वैल्यू 8 है? तो सिंपल काटना है इसको, 5 1 का 5, 5 8 का 40। 1 की वैल्यू कितनी आई? 8। सो 100 की वैल्यू कितनी आएगी? 800। 100% की वैल्यू कितनी आएगी? 800। So what is the number? Number क्या है? 800। क्या है? 800। समझ में आया? सॉल्व करके देखिएगा, समझ में आएगा। Practice makes man perfect. Next question, if the difference between 55% and 35% of number is 400, then what is the number? If the difference between 55% and 35% of the number is 400, then what is the number? Simple है, 55% minus 35 करना है। कितना होता है 55% minus 35? That is 20%. 20% की वैल्यू कितनी गिवन है? 400। 20 की वैल्यू कितनी गिवन है? 400। अच्छे से लिखती हूँ, 55 minus 35 is equal to कितना? 20। कितना आया? 20। 20 की वैल्यू कितनी दी है? 20% की वैल्यू कितनी दी है? 400। सो 1% की वैल्यू कितनी होगी? 20। 100% की वैल्यू कितनी होगी? 2000। Got it? So what is the number? कितना आया number? 2000। Got it? Next question, 30% of Ram income is 1200, then find seventy percent, 75% of Ram income. ठीक है, 35% is equal to कितना दिया है? थर्टी परसेंट, सॉरी थर्टी फाइव नहीं, thirty percent. 30% of Ram income is 1200. 30% of Ram income is 1200. So 30% की वैल्यू कितनी दी है? 1200. 1% की वैल्यू कितनी आएगी? 0 से 0 कैंसिल, percentage से percentage कैंसिल, 3 1 का 3, 3 4 का 12 और 0 का 0। ठीक है, सो 1 की वैल्यू कितनी आई? 40। कितनी आई? 40। सो 1 की वैल्यू अगर 40 है तो 75% की पता नहीं है। क्या करना है? Seventy five multiply by forty कितना आता है? Seventy five multiply by forty कितना होता है? थ्री थाउजेंड कितना होता है? थ्री थाउजेंड फिर से बताती हूँ, पता है मुझे आपको समझ में नहीं आया होगा। Thirty percent of Ram income is twelve hundred. Thirty percent की वैल्यू कितनी दी है? ट्वेल्व हंड्रेड दी है। इसको सॉल्व करना है। इसको क्या करना है? सॉल्व करना है। अगर आपको इस तरह सॉल्व नहीं करना आता है तो क्या करना होगा आपको? ट्वेल्व हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय क्या करना होगा, सॉरी, then आपको क्या करना होगा, इस थर्टी परसेंट की वैल्यू निकालनी है आपको। सो परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, एक परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, twelve hundred divide by thirty, twelve hundred divide by thirty, so you will get forty. कितना मिलेगा? फोर्टी। वन परसेंट की वैल्यू कितनी मिली आपको? फोर्टी। वन परसेंट की वैल्यू कितनी मिली आपको? फोर्टी। सो सिंपल आपको पूछा है कि seventy five percent of Ram income कितना होगा, seventy five percent of Ram income कितना होगा। सो सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करना है। अगर आप सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय अगर फोर्टी करते हो तो you will get क्या मिलता है आपको, फोर फाइव का ट्वेंटी, ए जीरो आपको एज it is लिखना है, फोर फाइव का twenty, carry two, seven into four twenty eight, twenty eight plus two कितना होता है thirty. So you will get three thousand. कितना मिलेगा आपको? थ्री थाउजेंड। ठीक है, समझ में आया ना अभी? जिनको नहीं समझ में आया फिर से एक बार देखिएगा, समझ में आएगा। ठीक है, the next one, the next question is question number four. If the income of Ram is twenty percent more than Shyam income, how much percent of Shyam income is less than that of the Ram income? If the income of Ram is twenty percent more बोला है, ठीक है, then Shyam income, how much percent Shyam income is less than that of the Ram income? Simple है, by using formula of less percentage का फॉर्मूला यूज करेंगे। लेस percentage का फॉर्मूला क्या होता है? So less percentage is, is equal to R divide by hundred plus R, hundred plus R multiply by hundred. ये होता है लेस percentage का फॉर्मूला। क्या होता है? लेस percentage का फॉर्मूला। ठीक है, सो जहाँ पे आर है आपको कितना लेना है? ट्वेंटी परसेंट। कितना लेना है? ट्वेंटी लेना है। कितना लेना है? ट्वेंटी। लेस percentage से निकालना है हमें। ठीक है, Multiply by 100. 20 divide by 100, 100 plus 20 into 100. ठीक है, इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो you will get 20 divide by 120 into 100. ठीक है, इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो कितना मिलता है, 20 divide by 120 into 100. 0 से 0 गया, टू फाइव का टेन, टू सिक्स का ट्वेल्व, कट होता क्या कुछ, ten and three, ten five का fifty divide by three, fifty by three कितना होता है, सो फिफ्टी बाई थ्री होता है sixteen two by three, sixteen two by three, या फिर क्या होता है sixteen point six six percentage. Got it, समझ में आया सबको? By using less formula calculate किया है। If the Ram income is 20% more than Shyam income, how much percent of Shyam income is less than that of the Ram income? बस उसको लेस फॉर्मूला में। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Next question, question number fifth. Question आपको स्क्रीनशॉट लेना या फिर पहले लिखते जाना या उसके बाद आपको क्वेश्चन सॉल्व करके आपके कॉपी में लिखना है। ठीक है, question number fifth is given. A man spend 30% of food, 35% of house rent, 9% on travel, 17% on educations. After all this expenditure he save 7200. Find the amount spend on travel. Wait करना गाइस, यहाँ पे बहुत नॉइज हो रहे हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है, भागना नहीं है आपको। क्वेश्चन की लेंथ देख के भागना मत है, ठीक है। क्वेश्चन की लेंथ देख के आपको कभी डरना भी नहीं चाहिए, भागना भी नहीं चाहिए, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है। A man spend, I think अब नॉइज कम हो चुका है। So a man spend 30% on food, कितना है, 30% ऑन फूड, ठीक है। 35% किसमें है, house rent, that is H R, ठीक है। उसके बाद 9% ऑन ट्रैवल, 9% ऑन ट्रैवल, उसके बाद 17% ऑन एजुकेशन, 17% ऑन एजुकेशन, ठीक है। After all this expenditure he save 7200 rupees, find the amount spent on travel, ठीक है। इन सब की अगर हम कैलकुलेशन करते हैं, थर्टी प्लस थर्टी फाइव कितना होता है, sixty five, sixty five plus nine कितना होता है, that is seventy four, seventy four plus कितना बचा है यहाँ पे, सेवनटीन, सेवेंटी फोर प्लस सेवनटीन कितना होता है, तो टोटल होता है नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी वन परसेंट कितना होता है। अगर हम इन सब का एक्सपेंडिचर या फिर सबने जितना स्पेंड किया, अगर हम पूरा टोटल निकालते हैं तो कितना आता है? 91 परसेंट। कितना आता है? 91 परसेंट। तो एज्यूम करते हैं कि उसके पास टोटल कितने पैसे, कितना अमाउंट था? हंड्रेड। कितना अमाउंट था उसके पास? टोटल इनकम जो थी उसकी कितनी थी? हंड्रेड रुपीज़। कितनी थी? हंड्रेड रुपीज़ या फिर hundred percentage. So hundred percent में उसने तो ninety percent, ninety one percent total spend किया है। क्या किया है? टोटल स्पेंड किया है। हंड्रेड परसेंट में से टोटल नाइन्टी वन परसेंट उसने स्पेंड किया है। तो बचा कितना है टोटल में से? Total hundred minus ninety one कितना बचा? नाइन percentage. कितना बचा है? नाइन percentage. ठीक है। सो यहाँ पे पढ़ना है फिर से। After all this expenditure he save कितना अमाउंट? Seven thousand two hundred. कितना अमाउंट स्पेंड किया है? से after all this expenditure he save, sorry saving amount कितना है? Seven thousand two hundred. क्या दिया है? Seven thousand two hundred. तो हमें निकालना है कि find the amount spend on travel. Travel पे ट्रैवल पर उसने कितना स्पेंड किया है, ठीक है, ट्रैवल में उतना उसने कितना स्पेंड किया है, ठीक है। सो एक्सपेंडिचर ऑन ट्रैवल्स हमें निकालना है, एक्सपेंडिचर ऑन ट्रैवल्स हमें निकालना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, simply seven thousand two hundred multi divide by किसमें निकालना है? Expenditure on travels. Expenditure on travels कितना है? नाइन percentage है। और हमारी सेविंग कितनी है? नाइन है। सेविंग भी हमारी hundred, hundred minus ninety one कितना बचा था? नाइन percentage बचा था। सो, आपको क्या करना है, जो गिवन है, गिवन क्या है, he save seven thousand two hundred rupees. जो सेविंग है, सेविंग को सेविंग से डिवाइड करना है। सेविंग कितनी बची है हमारी? नाइन percentage बची है। और ट्रैवल पे स्पेंड कितना किया है उसने? नाइन परसेंट ट्रैवल पे भी स्पेंड किया है। सो बेसिकली नाइन से नाइन कैंसिल हुआ। सो ट्रैवल पे उसने कितना खर्च किया है, कितना स्पेंड किया है? Seven thousand two hundred rupees. कितना स्पेंड किया है? Seven thousand two hundred rupees. Got it. क्या करना है, सिंपली जितना भी एक्सपेंडिचर है उसका कैलकुलेशन किया, एज्यूम किया कि हमारे पास टोटल, हमारे पास टोटल कितना percentage है, सॉरी कितना इनकम है, उसका टोटल जो इनकम है, जो भी था राम शाम जो भी था, उसका टोटल इनकम है हंड्रेड रुपीज़। उसमें से उसने नाइन्टी वन परसेंट तो टोटल स्पेंड किया, टोटली नाइन्टी वन परसेंट उसने स्पेंड किया, तो उसके पास बचा कितना है? नाइन परसेंट। और according to that question, इन्होंने क्या बताया है कि उसकी सेविंग कितनी है? सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड। तो क्या करना है simply seven thousand two hundred. So basically हमें क्या करना है, seven thousand two hundred divide by saving से डिवाइड करना है। सेविंग कितनी है हमारी? नाइन percentage, ठीक है, इसलिए हमको नाइन से डिवाइड करना है। मल्टीप्लाई बाय नाइन क्यों करना है? क्योंकि हमें ट्रैवल पे जितना स्पेंड हुआ है उसको निकालना है, इसलिए हमने डिवाइड मल्टीप्लाई बाय नाइन किया। नाइन से नाइन कट हुआ, बचा कितना? Seven thousand two hundred rupees. So spend कितना हुआ है ट्रैवल पे? सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड। कितना हुआ है? Seven thousand two hundred rupees. Got it सबको? Next question, question number six. Question given है, when numerator of the fraction is increased by, when numerator of fraction is increased by 40%, कितना? 40%, and denominator is increased by 80%, the resultant fraction becomes 14 by 27. Find the original fraction. Find the original fraction. ठीक है, when numerator of fraction increase by 40%, कितना इंक्रीज हुआ है? 40%. 40% के फ्रैक्शन कितनी होती है? So when the numerator of fraction is increase by 40%, अगर हम 40% से इंक्रीज करते हैं तो कितना होता है? 140 डिवाइड बाय 100। कितना होता है? 140 divide by 100। Then denominator is increase by 80%, अगर हम 80% से इसको इंक्रीज करते हैं तो कितना मिलता है? 180 डिवाइड बाय 100। कितना मिलता है? 180 डिवाइड बाय 100। एंड रिजल्ट कितना दिया है उसका? रिजल्टेंट फ्रैक्शन बिकम 14 बाय 17, कितना? 27। कितना दिया है? 14 बाय 27। अब बस इसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है, कर लोगे आप solve. Find the original fraction, बस फ्रैक्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है, कर लेंगे आप सॉल्व। आई थिंक सबको समझ में आया है, बेसिक सा क्वेश्चन है, आपको सॉल्व करना है, ठीक है। सो, मैं क्लास को यही स्टॉप करूँगी क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन है और टाइम बहुत हो रहा है, आपको क्लास आज नहीं मिलेगी। फिर, फिर अगर मैं आप अभी क्लास को अगर स्टॉप नहीं करूँगी तो क्लास आपको कल मिलेगी, इसलिए मैं आपको ये पीडीएफ टेलीग्राम पे भेजती हूँ। बाकी सारे क्वेश्चंस आप खुद से सॉल्व कीजिएगा। अगर आपको नहीं आते हैं तो आप मुझे बोलिए, मैं फिर से क्लास कंडक्ट करती हूँ, ठीक है। So thank you friend for watching this class and ये पीडीएफ आपको खुद से सॉल्व करनी है, ठीक है। So thank you friend for watching this class. Please like, share and subscribe this session, ठीक है। Thank you.